ब्रिलियंट्स, अभी हम कर रहे हैं 8th class के लिए last chapter, chapter number 16, Playing With Numbers. इसका ये ट्राइदीज है पेज नंबर 250 के ऊपर, जिसमें हमें ये नंबर्स जो दे रखे हैं इनको जनरलाइज्ड फॉर्म में लिखना है। पहले ये समझ लीजिए कि जनरलाइज्ड फॉर्म क्या होती है, कैसे लिखते हैं उसको। जैसे कि मान लिया कि कोई नंबर, ऐसे नंबर है ए बी, जहाँ पर ये ए मल्टीप्लाई बी नहीं है। कोई नंबर है ए बी, तो इसे लिखेंगे हम 10 multiply A plus B, ones tens. और अगर मान लिया कि इसके साथ एक नंबर और आ गया, तो ये हुआ वंस, ये हुआ टेंस और ये हुआ हंड्रेड्स। तो इसको लिखेंगे 100 multiply C plus 10 multiply A plus B, जो कि C multiply A multiply B नहीं है, जो कि हम एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में करते आए हैं, या कोई क्वाड्रेटिक या पॉलिनोमियल है तो उसके अंदर हम इस्तेमाल करते हैं ना ऐसे वेरिएबल्स, तो ये वो नहीं है। अब आपको और क्लैरिटी होने वाली है, क्योंकि जो बुक के अंदर इस तरीके के एक्सप्रेशन दे रखी है तो बच्चे उसमें कंफ्यूज्ड रहते हैं, तभी मैंने पहले ये बताया। अभी आपका कंफ्यूजन टोटली ख़त्म होने वाला है, ध्यान से समझिएगा। अब आपको लिखना है 25 को जनरलाइज्ड फॉर्म में, तो ये हुआ वंस, ये हुआ टेंस, 10 मल्टीप्लाई 2 प्लस 5 हो गया क्लियर जनरलाइज्ड फॉर्म में। इसी तरीके से 73 है, तो इसे लिखेंगे 10 मल्टीप्लाई 7 प्लस 3। क्लियर हुआ ना? हम्म, I know. अच्छा चलो इसके बारे में बताओ मुझे, थर्ड जो 129 है इसको कैसे लिखेंगे, सोचो जल्दी से, और फिर देखना कि जो आपने सोचा था और जो मैं बता रहा हूँ वो सेम है क्या। सोच लिया ना? Very good. तो ये होगा वंस, ये टेंस, ये हंड्रेड। तो हंड्रेड्स के साथ में 100 लगा दिया, 100 मल्टीप्लाई में 2, टेंस के साथ में टेंस लगा दिया, 10 लगा दिया, 10 मल्टीप्लाई 2, और वंस के साथ कुछ नहीं लगाया, वैसे का वैसे ही। क्लियर है? नेक्स्ट है 302, इसको कैसे करेंगे? अब ये जो एक्सपेंडेड फॉर्म है उसके जैसे ही हो गई। एक्सपेंडेड फॉर्म में हम बाद में लिख देते हैं, इसमें हमने पहले लिखा हुआ है। क्लियर है? जैसे उसमें एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखते हैं हम 1 मल्टीप्लाई 100, 2 मल्टीप्लाई 10, 9 मल्टीप्लाई 1, ऐसे लिखते हैं, या पावर के रूप में लिखते हैं, है ना।
तो ये क्या हुआ थ्री, तो हंड्रेड मल्टीप्लाई थ्री क्योंकि ये हंड्रेड प्लेस है, जीरो है टेन मल्टीप्लाई जीरो या लिखे ही ना, और प्लस में टू। क्लियर हुआ? Very good. Now second question, write the following in usual form. अब ये जनरलाइज्ड फॉर्म लिखी हुई है, अब हमें इसको यूजुअल फॉर्म यानी कि जो ऐसे वाली फॉर्म में कन्वर्ट करना है। पहले वाले क्वेश्चन में ये वाली फॉर्म दे रखी थी जिसे हम कहते हैं यूजुअल फॉर्म, इसको हमें जनरलाइज्ड फॉर्म जो कि सामने ये लिखी हुई है इस फॉर्म में लिखना था, तो एक दूसरे का उल्टा है ये। क्लियर हुआ? तो अब ये सॉल्यूशन टू का फर्स्ट पार्ट हमें मिला हुआ है ten multiply five plus six. बच्चे क्या करते हैं, सिंपल आंसर लिख देते हैं, ऐसा मत करो, थोड़ा सा अच्छा लगेगा अगर आप पहले ये लिख दीजिए। ज़्यादा तो बड़ी वैल्यू तो नहीं है, ज़्यादा अगर वैल्यू भी है तो इतना बड़ा कोई आपको हंड्रेड वर्ड्स का, टू हंड्रेड वर्ड्स का, फिफ्टी वर्ड्स का कोई पैराग्राफ थोड़ा ना लिखना होता है। सिंपल ये है कुछ तो लिख सकते हो, और दिखने में भी अच्छा लगता है और टीचर भी कहते हैं हाँ भाई बच्चा काफ़ी मेहनती है और कर रहा है अपना काम अच्छे से। तो ten tens fifty, ten multiply five fifty, fifty plus six fifty six, यानी कि ये टेंस प्लेस पर फाइव आएगा और वंस प्लेस पे सिक्स आएगा। क्लियर हुआ? Second, hundred multiply seven, ten multiply one plus eight, ये मिला हुआ है। तो हंड्रेड प्लेस पे seven, hundreds, tens, ones, tens place पे वन और वंस प्लेस पे एट, सेवन हंड्रेड एटीन। सिमिलरली अब थर्ड के अंदर आपको वेरिएबल टाइप में मिला हुआ है, कोई नंबर नहीं है, वंस, टेंस, हंड्रेड। तीन मैंने इसलिए लगाए क्योंकि इसमें हंड्रेड प्लेस तक है बस, थाउजेंड होता तो हम चार यहाँ पे ब्लैंक से लेते। तो हंड्रेड प्लेस पे है वो है ए, टेंस प्लेस पे है वो है सी, नॉट टेन, सी, और यहाँ पर है बी, ए सी बी। तो ये हमारे हुए तीन इसके आंसर, और इस तरीके से ये आंसर लिखते रहे हैं हम। लिख दीजिए ये थोड़ा सा अच्छा लगेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, इस तरीके से हमने ब्रिलियंस ये कर लिए है ट्राई these. अब इसके बाद ये नेक्स्ट ट्राई these आएगा, इसको हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इसका अच्छे से क्लियर।
ले लीजिए फ़ोटो। अब ये देखिए, आप इसको समझ लीजिए थोड़ा सा दोबारा से एक समरी हो जाएगी कि अगर आपके पास कोई ऐसी फॉर्म है तो इसको जनरलाइज्ड फॉर्म में लिखने के लिए हमें जो टेंस प्लेस पे उसका टेन को मल्टीप्लाई करना है, हंड्रेड प्लेस पे कोई है तो उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है और फिर इसको इस फॉर्म में लिखना होता है। ये हंड्रेड टेन से मल्टीप्लाई करेंगे इसको इसको वन से, ये हंड्रेड, फिर ये टेन और ये वैसे का वैसा। और फिर सेकंड क्वेश्चन था कि हमें ये फॉर्म दे रखी है, जनरलाइज्ड फॉर्म दे रखी है और इसको यूजुअल फॉर्म में कन्वर्ट करना था। तो जो टेंस प्लेस पे था उसे टेंस प्लेस पे रखा, जिसके साथ टेन मल्टीप्लाई था, जिसके साथ हंड्रेड मल्टीप्लाई था उसको हंड्रेड प्लेस पे रखा और ये कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Always have a great time.